कभी किसी से पूछिए फर्रुखाबाद में क्या मशहूर है, तो उत्तर मिलेगा व्याज। यहाँ के सभी छोटे बड़े धन्नासेठ व्याज का धंधा करते हैं। क्या कारण है जिसकी वजह से ये धंधा इतना प्रचलित हो गया? फर्रुखाबाद बसाने के पहले यहाँ जंगल था। यहाँ एक छोटा सा गांव था पृथ्वीपुर, जो आज फर्रुखाबाद के नाम से जाना जाता है। नया शहर बसाने के लिए फाइनेंसर की जरूरत होती है। असल में मराठा व मुगलों की लड़ाई के समय लूटपाट व मारकाट की वजह से मारवानी बनिए बेघर हो गए। मोहम्मद खान बंगश का राजस्थान के राजपूत राजाओं से अच्छी दोस्ती थी। मोहम्मद खान बंगश ने इन्हें राजस्थान से लाकर यहाँ बसाने में सहायता की। इन्हें गंगा किनारे सुरक्षित स्थान पर बसाया गया। ये सम्मानित व्यापारी, बैंकर व डीलर थे। ये नवाबों, किसानों व कारीगरों को रुपया बांटते, बदले में फसल के बाद रुपया ब्याज सहित वसूलते। मूल रूप से ये होलकरों के शहर इंदौर के वासी थे। महाराष्ट्र के मारवाड़ शहर के मारवानी कहलाए। कानपुर के जे के रेमंड्स के मालिक अठारह सौ उनतालीस में फर्रुखाबाद आकर बसे थे। ये राजस्थान के शेखावती के गांव सिंघानिया के रहने वाले थे। ऊपर से नीचे वही वेशभूषा, माथे पर जाति प्रतीक चिन्ह, मारवानी विष्णु व कृष्ण के उपासक थे। इनकी वेशभूषा, पगड़ी व माथे पर प्रतीक चिन्ह देख इनकी संपन्नता का अंदाज लगाया सकता है। सोलहवीं शताब्दी तक इस बेल्ट के अग्रवाल, ओसवाल, महेश्वरी और खंडेलवाल मारवाड़ी पद के तहत धन उधारदाताओं के रूप में स्थापित थे। ये सैन्य प्रावधान व राशन आपूर्तिकर्ताओं और अक्सर मुगल सेनाओं से जुड़ी राजपूत इकाइयों के साथ जुड़े थे। अठारहवीं शताब्दी में मारवाड़ी मुगल साम्राज्य के खंडहर से पैदा हुई नकदी की तंगी का वित्तपोषण कर रहे थे। इस प्रकार मारवाड़ी नवाबों के लिए खजाना बन गए। लेकिन ब्रिटिश शासन के दौरान मारवाड़ियों के लिए वास्तविक प्रोत्साहन आया। उन्नीसवीं शताब्दी की शुरुआत में मारवाड़ी पूरे दिल्ली में पश्चिमी उत्तर प्रदेश के हापुड़, खुर्जा और हाथों के अनाज बाजारों और गंगा के साथ फर्रुखाबाद, मिर्जापुर, पटना और भागलपुर नदी के बंदरगाहों में मौजूद थे। फर्रुखाबाद से कलकत्ता तक रेलवे के आने से इनके बिजनेस में संभावनाएं और बढ़ गई। उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में एक वैध पैन भारतीय मारवाड़ी व्यावसायिक समुदाय उभरा जिसने हुंडी पर्चा से माल को स्थानांतरित करने के लिए उपयोग किया। हुंडी दूसरे शब्दों में नकदी रहित प्रेषण सुविधा है। संपूर्ण दोआब क्षेत्र में वैश्य, खत्री व बोहरा लोग मनी लैंडिंग के धंधे में लगे थे। गिरवी गांठ व जमीनों पर इन्हीं लोगों का एकाधिकार था। इन लोगों ने पॉलिटिक्स में प्रवेश किया। म्यूनिसिपालिटी में अधिकतर यही लोग चुनकर आने लगे। ब्याज पर रुपया बांटने वालों को आज हम फाइनेंसर या बैंकर कहते हैं। ब्याज पर रुपया बांटने वालों को आज हम फाइनेंसर या बैंकर कहकर बुलाते हैं। इनकी पावर का अंदाजा इस बात से किया जाता था कि इनके कार्यक्षेत्र में कितने गांव आते थे।
इन बैंकर्स की शहर में कपड़े व सर्राफे की दुकानें थी जो अपने बंधे ग्राहकों को कृषि कार्य हेतु व तीज त्योहारों व विवाहों के अवसरों पर उधार सहायता मुहैया कराते। फसल आने के बाद मूल पर ब्याज सहित वसूली करते। कई सेठ बंगश नवाबों व शमशाबाद नवाबों के खजांची की तरह कार्य करते थे जो आज भी शहर में स्थापित है। जो सक्षम थे वे बाहर उद्योग स्थापित कर वहीं बस गए, जैसे स्कूटर बनाने वाली Lohia industries, JK industries Kanpur. तो क्या व्याज बट्टा का कार्य शहर में आज भी जारी है? उत्तर है, हर गली कूचे में ये धंधा आज भी बदस्तूर जारी है। छोटे दुकानदार, फेरी वाले जिनकी पहुंच बैंकों तक नहीं है, वे इन्हीं सेठों पर निर्भर रहते हैं। अपने अगले अंक में हम कृषि संबंधी बातों पर बात करेंगे। अगर पसंद आए तो मेरे इस YouTube channel को लाइक, सब्सक्राइब व बेल बटन दबाना न भूलें।